नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ चित्रा। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel classic chitra में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लाजवंती यानी छुईमुई के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लाजवंती एक ऐसा पौधा है कि इसे छूने से ही यहाँ शर्मा जाती है। ये सिर्फ इंसान के छूने से ही नहीं, लेकिन किसी भी चीज़ के स्पर्श मात्र से ही सिकुड़ जाता है। लेकिन दोस्तों, लाजवंती के औषधीय गुणों के कारण आयुर्वेद में इसका प्रयोग किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं छुईमुई के बारे में। लाजवंती एक छोटा सा पौधा होता है जो हर एक विस्तार में आसानी से मिल जाता है। इस प्रजाति के अनेक पौधे पाए जाते हैं। इसके फूल गुलाबी रंग के बहुत ही ब्यूटीफुल और छोटे-छोटे होते हैं। इसके पत्ते एक लंबे डंठल पर छोटे-छोटे तनों में लाइन में लगे होते हैं और अंडाकार तथा छोटे होते हैं। इसके तनों में छोटे-छोटे कांटे लगे होते हैं और सारा पौधा रुएदार होता है। लाजवंती की खास बात यह है कि इसे हाथ लगाते ही ये सिकुड़ जाती है और हाथ हटाने पर ये फिर से अपनी पहले की अवस्था में आ जाती है और यही इसकी खास पहचान है। इसलिए इसे touch me not plant भी कहा जाता है। आयुर्वेद में लाजवंती के जड़ और पत्ते का प्रयोग औषधि में सबसे ज़्यादा किया जाता है। लाजवंती प्रकृति से ठंडे तासीर की और कड़वी होती है। दोस्तों, आइए जानते हैं इसे अलग-अलग भाषाओं में किस नामों से जाना जाता है। इसका वानस्पतिक नाम मिमोसा पुडिका है। यह मिमोसेसी कुल से बिलोंग करती है। अंग्रेजी में इसे Sensitive plant या हम्बल प्लांट, संस्कृत में लज्जालु, हिंदी में छुईमुई, गुजराती में रिसामणी या लजामणी जैसे नामों से जाना जाता है।
दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए जानते हैं लाजवंती के पौधे के फ़ायदे और उपयोग के बारे में। किसी भी प्रकार के घाव या चोट लगने पर छुईमुई के जड़ का पेस्ट लगाने से जल्दी राहत मिलती है। ये घाव की ब्लीडिंग को भी कम करने में मदद करती है। सांप या बिच्छू काटने पर इसके पत्ते तथा तने को पीसकर लगाने से विष का प्रभाव कम होता है। हाइड्रोसिल में इसके पत्तों का प्रयोग किया जाता है। यूरिनरी प्रॉब्लम, पाइल्स, पेट फूलना या अपच में लाजवंती उपयोगी है। बुखार या पीलिया में इसके पत्ते के रस का प्रयोग होता है, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है तो सभी प्रकार के पित्त संबंधी रोगों में लाभ होता है। रक्त, अतिसार और डायबिटीज़ में लाजवंती के जड़ का काढ़ा बनाकर पिया जाता है। दोस्तों, माना जाता है कि लाजवंती की जड़ को गले में बांधने से खांसी में लाभ होता है। यह एक अद्भुत प्रयोग है। गले की सूजन में लाजवंती का सेवन लाभकारक माना गया है। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं ऐसी ही नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। Thank you.